Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक वेल्थ क्रिएटर स्टॉक बताऊंगा जो आपको लंबे समय में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न बना के दे सकता है। इस कंपनी का जो बिजनेस है वो केबल और वायर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है और ये बिजनेस मुझे काफ़ी अच्छा लगता है जो लंबे समय में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न बना के दे सकता है। इस कंपनी की मैं कस्टमर की बात करूं, क्लाइंट्स में बात करूं तो बड़े बड़े प्लेयर्स क्लाइंट्स हैं जैसे power grid, Tata power, Delhi metro corporation और कई स्टेट की जो विद्युत जो कंपनी होती है वो इनके क्लाइंट्स है। तो फ्रेंड काफ़ी बड़ी बड़ी इनके क्लाइंट्स है। कंपनी मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। दुनिया भर में इनका बिजनेस फैला हुआ है। तो आप इस कंपनी में पैसा लगाइए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा और जो भी केबल और वायर बनाने वाली कंपनी है फ्रेंड वो लंबे समय में बहुत ही अच्छा करेंगी।
आप अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन दबा लो। अगर बेल बटन आप अगर नहीं क्लिक करते हो तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा।
सबसे पहले मैं क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट देख लेता हूं और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक बार फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिएगा, कंपनी का धंधा क्या है, आगे चल के उनका बिजनेस कैसा रह सकता है। आप लोग ये सब देखिएगा भाई, तभी जाके आप किसी कंपनी में पैसा लगाइएगा। तो देखिए नेट सेल टर्नओवर सितंबर 17 में था वो 748.83 था सितंबर 17 में, और सितंबर 18 में हो चुका है वो 996.79 हो चुका है। तो यहाँ पे नेट सेल काफ़ी अच्छा लग रहा है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम सितंबर 17 में था वो 749.86 था सितंबर 17 में, और सितंबर 18 में हो चुका है वो नौ सौ अंठानवे पॉइंट जीरो टू हो चुका है। तो मुझे इसका net sale total income quarter to quarter wise अच्छा लग रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सितंबर 17 में था वो 76.25 था सितंबर 17 में, और सितंबर 18 में हो चुका है वो 100.83 हो चुका है। तो मुझे इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट काफ़ी अच्छा लग रहा है। एबिटा देख लो, एबिटा सितंबर 17 में था वो 77.28 था और सितंबर 18 में हो चुका है वो 102.06 हो चुका है। तो मुझे operating profit EBITDA quarter to quarter wise अच्छा लग रहा है। Profit and loss for the देख लो, profit and loss for the year सितंबर 17 में था वो 28.50 था सितंबर 17 में, सितंबर 18 में हो चुका है वो 41.37 हो चुका है। तो काफ़ी अच्छा है profit and loss for the year quarter to quarter wise. Reported PAT देख लो, रिपोर्टेड पैट सितंबर 17 में था वो 28.50 था सितंबर 17 में, सितंबर 18 में हो चुका है वो 41.37 हो चुका है। तो मुझे इसका क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट अच्छे दिख रहे हैं। अब मैं ईयर टू रिजल्ट देख ले रहा हूँ। पहले आप क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट देख रहे थे, तो देखिए नेट सेल्स मार्च 14 में जो नेट सेल था वो एक हज़ार छः सौ अठारह पॉइंट नाइन्टी वन था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो तीन हज़ार चार सौ अंठावन पॉइंट एट जीरो हो चुका है। तो देख लो यहाँ पे नेट सेल कितना ज़बरदस्त है और किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम मार्च 14 में था वो एक हज़ार छः सौ बीस पॉइंट नाइनटीन था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो तीन हज़ार चार सौ अड़सठ पॉइंट वन जीरो हो चुका है। तो ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा टोटल इनकम, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। तो मुझे इसका नेट सेल टोटल इनकम दोनों ही काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है और आप खुद से भी देख लो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्च 14 में था वो एक सौ तिरपन पॉइंट जीरो फोर था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो तीन सौ अड़तीस पॉइंट थर्टी नाइन हो चुका है। तो काफ़ी अच्छा भाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, एक सौ तिरपन से तीन सौ अड़तीस हो चुका है। एबिटा देख लो, एबिटा मार्च 14 में था वो एक सौ चौवन पॉइंट थर्टी टू था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो तीन सौ सैंतालीस पॉइंट सिक्सटी नाइन हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है। तो मुझे इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट एबिटा दोनों ही काफी जबरदस्त लग रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस पर देख लो, प्रॉफिट एंड लॉस पर देख काफी जबरदस्त है। मार्च 14 में जो प्रॉफिट एंड लॉस फॉर दिया था वो 11.60 था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो 144 हो चुका है। तो देख लो 11 से 144 हो चुका है। तो काफी अच्छा है इसका भाई profit and loss for year है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो ये मुझे भाई काफी जबरदस्त लगा। रिपोर्टेड पैट देख लो, रिपोर्टेड पैट मार्च 14 में था वो 11.60 था मार्च 14 में, और मार्च 18 में हो चुका है वो एक सौ चौवालीस पॉइंट फिफ्टी सिक्स हो चुका है। तो पैट भी काफी जबरदस्त है। एनुअल ईपीएस भी देख लो, एनुअल ईपीएस काफी इंपॉर्टेंट होता है भाई। तो देखो मार्च 14 में जो एनुअल ईपीएस था वो 1.57 था और मार्च 18 में हो चुका है वो 18.45 हो चुका है। तो देख लो 1.57 से 18.45 हो चुका है। तो भाई मुझे इसका ईयरली रिजल्ट काफी जबरदस्त लग रहे हैं। तो आप लोग भी इस कंपनी में पैसा लगाइए, बहुत ही अच्छी कंपनी है ये। kei industries का मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूं। इस कंपनी की स्थापना की गई थी वो 1968 में की गई थी। इनका जो फ्रेंड बिजनेस है वो केबल और वायर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, वायर बनाने का बिजनेस है, काफ़ी अच्छा ये मुझे बिजनेस लगती है। kei industries का आपको मैं प्रोडक्ट यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे देख लो प्रोडक्ट एंड सॉल्यूशन में तो एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज केबल है, हाई वोल्टेज केबल है, लो वोल्टेज केबल है, कंट्रोल केबल है, हाउस वायर है जो हम लोग को घरों में जो वायर लगा हुआ है, single core multi core flexible cable है और कई तरह के यहाँ पे देख सकते हो केबल है, solar cable, rubber cable, marine and offshore cable, winding wire, stainless steel wire और कई तरह के फ्रेंड ये वायर बनाती है। बहुत ही अच्छी कंपनी है ये। असल का आपको मैं क्लाइंट यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे देख लो इनका क्लाइंट का पेज खुल रहा है। तो यहाँ पे देख लो power grid, Delhi metro rail, Dakshinachal Vidyut Vitran Nigam limited, Paschimanchal Vidyut Vitran Nigam limited, Purvanchal Vidyut Vitran Nagar limited, Madhya Pradesh, West Bengal state electricity distribution company limited. तो यहाँ पे देख सकते हो टाटा पावर डीडीएल भी है, बेंगलोर डेवलपमेंट अथॉरिटी भी है, Punjab state power corporation limited भी है, केरला स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड भी है। यहाँ पे देख सकते हो कई सारे स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की कंपनी है। तो आप लोग इस कंपनी को अपने portfolio में जगह दीजिए, ये आपको वेल्थ क्रिएट करके देख सकता है और इसको हर गिरावट में खरीदिएगा तो और भी अच्छा खासा आपको प्रॉफिट हो सकता है और ये बिजनेस मुझे काफी अच्छा भी लगता है। kei industries लिमिटेड अब तक किस टाइप से रिटर्न बना के दे चुकी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो 10 साल में kei industries ने कितना रिटर्न बना के दिया है। तो देखो 10 साल में रिटर्न है वो 2530.72% रिटर्न है। तो 10 साल में बहुत ही अच्छा रिटर्न है भाई। सेंसेक्स रिटर्न है वो 273.95% रिटर्न है। थ्री ईयर में देख लो, थ्री ईयर में कंपनी कितना रिटर्न बना के दिया है, तो थ्री ईयर में जो रिटर्न है वो 207.87% रिटर्न है, जो कि काफी अच्छा है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो 44.26% रिटर्न है। वन ईयर में देख लो तो वन ईयर में जो रिटर्न है वो minus five point seven zero percent return है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो four point ninety seven percent return है। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में यहाँ पर रिटर्न शो नहीं कर रहा है। वन मंथ में देख लो कितना रिटर्न बना के दिया है, तो वन मंथ में रिटर्न है वो minus four point thirty eight percent return है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो zero point five zero percent return है। वन वीक में देख लो, वन वीक में रिटर्न है वो minus zero point seventy four, Sensex का रिटर्न है वो minus zero point six zero percent. One day में जो रिटर्न दिया है वो zero point zero three percent का यहाँ पर रिटर्न है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो zero point four three percent return है। kei industries का आपको मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा दे रहा हूँ। तो देखो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो 45.93% होल्डिंग है। एफ का जो होल्डिंग है वो 10.84% होल्डिंग है। तो इस कंपनी में एफ की अच्छी खासी होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड का जो होल्डिंग है वो 11.39% होल्डिंग है। तो मुझे इसका एफ की होल्डिंग, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग दोनों ही काफ़ी अच्छा लग रहा है। अदर डी I का जो होल्डिंग है वो 2.52% होल्डिंग है। नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के पास जो होल्डिंग है वो 29.32% होल्डिंग है। प्लेज प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे देख लो, इसका कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। वैल्यूएशन में देख लो kei industries का पी जो रेशियो है वो 17.34 का पी रेशियो है। प्राइस टू बुक वैल्यू है वो 4.19 का इसका प्राइस टू बुक वैल्यू है। डिविडेंड यील्ड है वो 0.28% का डिविडेंड यील्ड है। आरओसी जो लेटेस्ट है वो 29.72% का आरओसी लेटेस्ट है। आरओई जो लेटेस्ट है वो 24.17% का आरओई है। तो मुझे इसका आरओसी आरओई दोनों ही काफी अच्छा लग रहा है। वैल्यूएशन यहाँ पे दे, देख लो, फेयर बता रहा है, तो भैया ये फेयर वैल्यूएशन पे स्टॉक मिल रहा है। अट्रैक्टिव जो प्राइस होगा kei industries का वो 28 से 214 के बीच होगा। तो मुझे तो नहीं लगता भाई इसका प्राइस 28 रुपया आ सकता है। क्वालिटी भी यहाँ पे देख लो, क्वालिटी यहाँ पे गुड बता रहा है। सेल्स ग्रोथ देख लो फाइव ईयर का, सेल्स जो ग्रोथ है फाइव ईयर का वो 19.41% का है, जो कि काफी अच्छा है। एबिट जो ग्रोथ है फाइव ईयर का वो 21.35% का है। तो मुझे इसका sales growth, EBIT growth five year का काफी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे देख सकते हो kei industries ने किस टाइप से रिटर्न बना के दे चुकी है। तो देखिए 10 साल में रिटर्न है वो 2530.72% रिटर्न है। 5 साल में भी 2522.97% रिटर्न है। 3 साल में 207% रिटर्न है। तो देखो कंपनी काफी अच्छा रिटर्न दे रही है। और जैसा कि मैं पहले बोला कि ये कंपनी आपको रिटर्न जब बना के देगा तो लगातार आपको 2-3 साल तक रिटर्न बना के देता ही रहेगा। मैं इसको देखा हूं इसलिए मैं बोल रहा हूं आपको। kei industries लिमिटेड का बीएसई प्राइस चल रहा है तीन सौ छप्पन रुपये बीस पैसा। एनएसई पे जो प्राइस चल रहा है दो सौ छप्पन रुपये साठ पैसा चल रहा है। बावन वीक जो हाई है वो चार सौ चौरानवे रुपया अस्सी पैसा है। बावन वीक लो है दो सौ अड़तालीस रुपया चालीस पैसा। सेंटीमीटर की बात करूं तो 75% लोग रहे हैं बाई कीजिए, 25% लोग रहे हैं सेल कीजिए। kei industries का आप मार्केट कैप देख लो, मार्केट कैप जो है वो 2811.32 का मार्केट कैप है। पी जो है kei industries का वो 17.34 का पी है। इंडस्ट्री जो पी है वो 20.83 का है। तो इंडस्ट्री पी के मुकाबले थोड़ा सा kei industries का पी कम है। बुक वैल्यू जो है वो 76.61 का बुक वैल्यू है। अर्निंग पर शेयर देख लो, अर्निंग पर शेयर जो है वो 20.54 का अर्निंग पर शेयर है। फेस वैल्यू 2 का है। अगर फ्रेंड मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन प्रेस करना। बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। और आप लोग kei industries को लॉन्ग टर्म के लिए खरीद के अपने portfolio में छोड़ दीजिए। इस स्टॉक को आप तीन सौ तीस रुपए के प्राइस पे खरीद सकते हैं, तीन सौ चालीस रुपए के प्राइस पे खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छी कंपनी आपका पैसा ये बना के देगा। धन्यवाद।